हेलो फ्रेंड्स, मैं संध्या स्वागत करती हूँ आप सभी का अपने चैनल Sandhya Silai Designs पर। फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं, जैसे कि आप लोग मुझे कमेंट करते हो और मैं वहाँ पे आपको अच्छे से नहीं समझा पाती हूँ मैसेज के द्वारा कि आपको वहाँ पे क्या गलती की हो तो क्या करना है आपको। जैसे आप मुझसे कुछ पूछते हो, कहीं पे आपको डाउट है तो आप मुझसे कमेंट करते हो, मैं वहाँ पे कितना लंबा लिखूँ कितना तो समझ में नहीं आता मैं आपको वहाँ पे कैसे समझाऊँ। तो मैंने सोचा है कि आज से हम लोग संडे को, हर संडे को शाम वाली क्लास में हम लोग सिर्फ आप लोगों से बात करेंगे। जैसे आप हमें मैसेज करते हो, कमेंट करते हो, जो भी उसी कमेंट में मैं आप लोगों को आंसर दूंगी हर संडे को। तो आप मुझसे कमेंट करके पूछ सकते हो। जैसे कि आप लोगों ने, बहुत सारे लोगों ने मुझसे कमेंट करके अपने डाउट क्लियर करना चाहा है तो मैंने उसका आंसर दिया है, लेकिन फिर भी मैंने सोचा कि हर संडे को मैं आप लोगों को वीडियो के अनुसार, वीडियो के थ्रू आपको समझाने की कोशिश करूं। तो बस मैंने आज के इस वीडियो में आप लोगों के क्वेश्चन रहेंगे, मैंने जो आप लोगों ने कमेंट किया है वही कमेंट लिया है मैंने दो चार लोगों का। तो देखो ज़्यादा लंबी वीडियो ना हो इसलिए मैंने लिया कमेंट ज़्यादा है, लेकिन देखो कितने जाते हैं कितने नहीं जाते हैं, कितना मैं समझा पाती हूँ आपको। तो देखते रहिए, वीडियो के लास्ट तक बने रहिए, आप लोग कुछ ना कुछ इस वीडियो से लेके ही जाओगे। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। और हर संडे को आप मेरे सेशन में ज़रूर जुड़िए और इस तरह से मैं आप लोगों को समझाऊंगी तो आप लोग भी मुझसे अटैच होंगे और आपको भी समझ में आएगा। और जहाँ पे भी समझ में नहीं आएगा तो आप ऐसे कमेंट करोगे और फिर मैं आपको ऐसे वीडियो के थ्रू बताऊंगी तो आपको बहुत ही अच्छा लगेगा और मुझे भी अच्छा लगेगा जब आपको हर चीज़ समझ में आएगी। आप मुझसे पूछते हो, आपके डाउट क्लियर होंगे तो मुझे भी बहुत अच्छा लगेगा कि नहीं आप मुझसे कुछ सीख पा रहे हो। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो मैंने देखो कमेंट तो मैंने अपने फ़ोन, दूसरे फ़ोन में लेके रखा है, उसका फ़ोटो ले लिया है, लेकिन मैं आपको यहाँ पे फ़ोन पे स्क्रीन लगा दूंगी जो भी कमेंट मैं आपको बताऊंगी यहाँ पे। तो देखो अलका दुबे ने मुझे कमेंट किया है, जब भी हम ब्लाउज़ का बाजू काटते हैं तो बाजू की गोलाई सही रहता है, लेकिन बाजू की फिटिंग बहुत आगे तक बढ़ जाती है। तो मतलब इनका कहना है कि जैसे हम ब्लाउज़ की आस्तीन लगाते हैं, काटते हैं तो सही काटते हैं, लेकिन जब लगाते हैं तब ब्लाउज़ का वो आगे बढ़ जाता है। तो मैं आपको यहाँ पे ब्लाउज़ के अनुसार ये मैंने ब्लाउज़ ले के रखा है, मैंने कमेंट पहले ही देख लिया है, तो मतलब उसी के अनुसार मैंने ये वीडियो के लिए सारा कुछ लेके रखा है। तो देखो ये हमारा स्लीव्स है, मैंने जैसे कट किया है, silai भी कर ली है, ब्लाउज में लगाना है। आपका कहना है कि यहाँ पे हमारा ब्लाउज तो सही कट होता है लेकिन यहाँ पे बढ़ जाता होगा, है ना, आप यही कह रहे हो ना। अगर यहाँ पे आपका इस तरह से आपने आर्म होल के अंदर अपना स्लीव्स डाला तो यहाँ पे आपका कपड़ा बढ़ जाता होगा, बराबर नहीं आता होगा। तो पता है ऐसा हो जाता है, सबके साथ में होता है, ऐसा नहीं है कि यहाँ पे हमारा कपड़ा बिल्कुल बराबर ही आता है, बिल्कुल फिटिंग में नहीं कटता है। मैं आपको यहाँ पे एक बार बता देती हूँ। तो देखो यहाँ पे हमारा कम कपड़ा है ना, स्लीव्स वाला ज़्यादा है और ये आर्म होल वाला कम है। तो अब हम यहाँ पे क्या करेंगे, अब ऐसा नहीं है कि ये हमारा ब्लाउज खराब हो गया है, ऐसा बहुत ब्लाउज में होता है कि हमारा आर्म होल कभी ज़्यादा हो जाता है, कभी स्लीव्स ज़्यादा हो जाती है। तो अब हम इसको क्या करेंगे, तो जितना भी बड़ा है ना इसको फिर से हम उल्टा कर लेंगे और यहाँ पे हमारा ये इस तरह से जाएगा, तब हमारा बिल्कुल आर्म होल और स्लीव्स का कपड़ा बिल्कुल बराबर से आएगा। तो बस अब हम क्या करेंगे, यहाँ पे कोने से और यहाँ आगे हमारा उतना ही रहेगा, इधर साइड हम थोड़ा सा यहाँ पे silai लगा देंगे तो बस ये हमारा आर्म होल के बराबर हो जाएगा। ऐसा हमें करना पड़ता है, ऐसा नहीं है कि सबका सेम साइज में कट होता है तो वैसे ही आ जाता है। अब देखो मैं यहाँ पे आपको silai लगा के दिखाती हूँ। तो देखो इस तरह से ये हमने यहाँ पे silai लगा लिया है, ठीक है। अब हम इसको क्या करेंगे, इसको फिर से सीधा कर लेंगे और सीधा करने के बाद अब हम इसे अपने आर्म होल के अंदर डालेंगे तो बस अब इन दोनों की गोलाई हमारी बराबर हो जाएगी, ठीक है। बस यहाँ पे अगर थोड़ा बहुत अंतर आ रहा है तो फिर ऐसा करना, अगर ज्यादा आ रहा है तो फिर आपने सच में गलत कट किया है। तो देखो अब बस यहाँ पे हमें पूरे गोलाई में silai लगा लेनी है। तो आपका तो डाउट क्लियर हो गया होगा I hope, ठीक है। I hope Alka जी आपका मैंने डाउट क्लियर कर लिया होगा। अगर नहीं किया है तो आप मुझसे यहाँ पे कमेंट करके फिर से पूछ सकते हो, मैं आपको वहाँ पे आंसर दे दूंगी, ठीक है। अब दूसरा है, ये कोई है अंजलि, तो अंजलि जी का कहना है दीदी और थ्योरी की वीडियो बनाओ मराठी में। तो अंजलि जी मुझे मराठी नहीं आती है, मुझे सिर्फ हिंदी आती है, तो मैंने हिंदी की थ्योरी की वीडियो बहुत सारी अपलोड किया है। अगर आपको हिंदी आती है तो वहाँ से आप सीख सकते हो और थ्योरी की वीडियो देख सकते हो और अपनी कॉपी भी बना सकते हो। Thank you. तो फ्रेंड्स अगला क्वेश्चन है किसी सुमित्रा जी का। तो उन्होंने कहा है दी मैं आपके जैसे सिलती हूँ ब्लाउज पर उसमें आर्म होल में प्लेट आ जाती है चार से पाँच, प्लीज़ बताओ। तो देखो इनका भी सेम क्वेश्चन है जैसे अभी मैंने बताया है। तो ये जैसे आर्म होल आपका बड़ा रहेगा, अगर यहाँ पे अगर आर्म होल से ये ब्लाउज वो स्लीव्स की गोलाई अगर बड़ी रहेगी तो फिर यहाँ पे आपका प्लेट तो आ जाएगा। अगर आप यहाँ पे बिल्कुल फिटिंग पे नहीं silai लगाओगे तो फिर अगर आपको जैसे यहाँ पे मैंने अभी बताया आर्म होल पूरा नाप लेना है, नापने के बाद फिर silai लगानी है। अगर आप ऐसा करोगे, अगर यहाँ पे अगर आपका ब्लाउज का गोलाई ज़्यादा है या फिर आर्म होल की गोलाई ज़्यादा है तो फिर वहाँ पे एक जगह तो प्लेट आएगी ही आएगी ना। तो इसलिए आपको यहाँ पे बिल्कुल अच्छे से silai लगा लेनी है, दोनों की गोलाई बिल्कुल बराबर रखनी है, उसके बाद silai लगाओगे तो आपके ब्लाउज में बिल्कुल भी कोई भी सिलवट नहीं आएगी, कोई भी प्लेट नहीं पड़ेगी। अगर आप ऐसे करोगे तो I hope Sumitra जी आप समझ गई होंगी। अगर आपको समझ में नहीं आया तो आप कमेंट करके पूछ सकते हो। इसके बाद है खुशी चौधरी का क्वेश्चन है, thank you so much दी। इन्होंने अच्छा क्वेश्चन नहीं पूछा है, इन्होंने कहा है thank you so much दी, आपकी वजह से हमने ब्लाउज बना लिया, thank you thank you so much the. Thank you, आपको भी बहुत बहुत thank you, आपने मुझसे कुछ सीखा और आपने मुझे बताया कमेंट करके, मुझे भी बहुत अच्छा लगा। Thank you so much, आप ऐसे ही सीखते रहिए और आगे बढ़ते रहिए। तो अगला क्वेश्चन है सुमित्रा जी का ही है, आप बहुत अच्छे वीडियो बनाते हो, आपकी वजह से मैं काफ़ी सीखी हूँ सिलाई। बयालीस इंच का ब्लाउज बताओ, तो मैंने बहुत सारे ब्लाउज बताए हैं कि ऐसे आप किसी भी साइज का ब्लाउज कट कर सकते हो, तो आप वहाँ से देख सकते हो। अगर आप वहाँ नहीं देखे हो वीडियो तो मैं उसकी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगी, तो आप वहाँ से देख सकते हो और अपना ब्लाउज बना सकते हो। ठीक है सुमित्रा जी, I hope आप समझ गए होंगे। दी आस्तीन का वीडियो बताओ, हर बार छोटा पड़ जाता है, प्लीज़ दी। मैंने इसका वीडियो बना दिया है सिस्टर, आप वहाँ से देख सकते हो। इसके बाद है कविता जी का क्वेश्चन। भाई इनका क्वेश्चन तो कुछ अलग ही है, डिज़ाइन ब्लाउज कितने घंटे में बनता है। मतलब ये तो कोई क्वेश्चन पूछने वाला नहीं है ना, ये तो आपके बनाने के अनुसार है, आप कितने जल्दी बना सकते हो और कितना लेट बनाते हो, आपके पास कितना टाइम है, आप कितनी जल्दी हाथ चलाते हो, कितनी जल्दी मशीन चलाते हो, ये आप पे डिपेंड करता है कि आप कितने जल्दी बना पाओगे ब्लाउज। ठीक है, और इनका फिर दूसरा क्वेश्चन है, कटोरी ब्लाउज कितने घंटे में बनाती हैं, सिंपल ब्लाउज कितने घंटे में बनाती हैं, एक ब्लाउज कितने घंटे में बनाती हैं। तो ये मतलब कोई ये घंटा डिपेंड नहीं करता है, ये आपके सिलाई पे डिपेंड करता है कि आप कैसे सिल रहे हो। अगर आप जल्दी फास्ट सिल रहे हो तो आप जल्दी सिल लोगे, अगर लेट लेट से सिल रहे हो तो फिर लेट सिलोगे। तो ये तो कोई क्वेश्चन पूछने वाला नहीं है, I hope. तो फ्रेंड्स अब इसके बाद शुभम जी का क्वेश्चन है, मैम ब्लाउज की लंबाई कितनी फोर टक्स में कितने इंच ज़्यादा है लेनी है, और बेल्ट वाले ब्लाउज में लंबाई कितनी लेनी है, बैक पार्ट और फ्रंट पार्ट में, मतलब कि इनको अपने ब्लाउज की लेंथ लेना पता करना है। ठीक है, इनको ये नहीं पता है कि हमें अपने ब्लाउज में लेंथ कितनी लेनी होती है, तो मैं आपको यहाँ पे समझा देती हूँ। इंची टेप कहाँ गया, ये रहा। ठीक है, देखो यहाँ पे आज जब हम कटिंग करते हैं ना, तो देखो यहाँ पे हमको जितनी ब्लाउज की लेंथ रखनी होती है फ्रंट पार्ट में, तो फ्रंट पार्ट में हमको देखो यहाँ पे हमारी प्लेट पड़ जाती है, तो यहाँ पे हमारा कपड़ा लगता है, और यहाँ पे हमारा बेल्ट, अगर बेल्ट भी बना रहे हो तो यहाँ पे भी हाफ इंच कपड़ा लगेगा। फिर नीचे की साइड फोल्ड करने के लिए भी हमें कपड़ा चाहिए, और ऊपर हमारा शोल्डर में भी जाता है। तो यहाँ पे हमें ढाई इंच फ्रंट पार्ट में प्लस करके लेना होता है और बैक पार्ट में डेढ़ इंच हमें प्लस करके लेना होता है। तो इस तरह से हमें अपने लंबाई निकालनी होती है। बैक पार्ट में हमें डेढ़ इंच प्लस करना है और फ्रंट पार्ट में हम दो इंच या फिर ढाई इंच यहाँ पे प्लस कर सकते हैं, ठीक है? तो इस तरह से हमें अपनी लंबाई लेनी होती है। I hope Shubham जी आप समझ गए होंगे। तो इस तरह से हमें अपने ब्लाउज की लेंथ निकालनी होती है। इसके बाद है शुभम जी का ही क्वेश्चन है, मैम ब्लाउज में आई पट्टी और हुक पट्टी लगाना बताएं। तो इसका भी मैंने एक अलग से वीडियो बना दिया है, आप वहां से देख सकते हो। मैं लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगी, ठीक है। तो फ्रेंड्स आज का वीडियो बस हमारा इतना ही रहा, इतने ही क्वेश्चन मैंने लिया है। ज़्यादा वीडियो लंबी ना हो इसलिए मैंने सिर्फ इतने क्वेश्चन लिए हैं और इतने लोगों को बताया है। अगर आप लोग आगे भी क्वेश्चन करते रहोगे ऐसे ही तो मैं आपको हर संडे को आपके क्वेश्चन का आंसर देती रहूँगी। और मैं लास्ट में सबसे एक एस एट्टी जी हैं, इन्होंने बहुत सारे मतलब ये हमारी बहुत पुरानी सब्सक्राइबर हैं, जब से मैंने वीडियो डालना शुरू किया है मुझे सिक्स मंथ हो गया है वीडियो अपलोड करते हुए, ये मुझसे सिक्स मंथ से जुड़ी हैं। तो मतलब कि एक वो होता है ना कि जो बहुत पुराना हो जाता है तो थोड़ा सा लगाव ज़्यादा हो जाता है। तो ए सेठी जी आपको बहुत बहुत thank you मुझसे बहुत पहले से जुड़े रहने के लिए और अभी तक जुड़े रहने के लिए। अभी भी इनका मैसेज आता है, थैंक यू सो मच. आप मुझे बहुत बार बहुत वीडियो में थैंक यू बोली हो। आई होप आपने सीख लिया होगा काफ़ी कुछ। तो मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना इस वीडियो में कि आपने कहाँ तक सिलाई सीखी और सीख रही हो या फिर नहीं सीख रही हो या फिर आप बस इंटरेस्ट आपका ख़त्म हो गया, तो मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना। मुझे आपसे बहुत ज़्यादा लगाव हो गया है, आप मेरी बहुत पुरानी सब्सक्राइबर हैं। तो बस आज के इस वीडियो में इतना ही रहा फ्रेंड्स। अब हम लोग अगले संडे को मिलते हैं अपने Sunday Varta में। तो मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट वीडियो में। बाकी हम लोगों की क्लासेस डेली चलती रहेंगी और हर संडे को शाम को हम लोग बस ऐसे ही क्वेश्चन आप लोगों के क्वेश्चन रहेंगे और मेरा आंसर रहेगा। तो मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.